हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे English class fifth, chapter fifth, my elder brother, मेरे बड़े भाई। What is your elder brother sister's name. सबसे पहले आप अपने बड़े भाई या बहन का नेम लिखेंगे। How old is he she, वह कितने वर्ष के हैं। Where do he she go to school, वे कहाँ स्कूल जाते हैं। What is his her favourite hobby, उनकी हॉबी क्या है वह नोट करेंगे। और एक ही, या तो आप बड़े भाई का लिखो या बड़ी बहन का, उसका यहाँ नोट करना है, उसका ही फ़ोटो नोट करना है, फ़ोटो पेस्ट करना है। This is a story by Premchand, title Bade Bhai Sahab. यह जो स्टोरी है वह प्रेमचंद जी ने लिखी है, इनका टाइटल है बड़े भाई साहब। The story show that experience is as important as hard work. जो स्टोरी, ये स्टोरी है इसमें एक्सपीरियंस और हार्ड वर्क दोनों ही इम्पोर्टेंट हैं। Scene, a hostel room, two brothers aged nine and fourteen years sitting at a study table. The elder brother Bhaiya is reading a book and the younger one Munna is drawing picture of birds and animals. एक हॉस्टल रूम है, ठीक है, एक हॉस्टल रूम है, उसमें दो भाई हैं, एक की उम्र है नाइन इयर्स ओल्ड और दूसरे की फोर्टीन इयर्स। वह दोनों स्टडी जो नहीं पढ़ने वाली टेबल पर बैठे हैं। The elder brother जो बड़ा भा-, बड़ा भाई है उसको क्या कहते हैं, भैया कहते हैं। भैया क्या कर रहे हैं, इज रीडिंग ए बुक, वह एक किताब पढ़ रहे हैं। एंड जो छोटा वाला है उसको मुन्ना कहते हैं। मुन्ना क्या कर रहा है, ड्राइंग पिक्चर और बर्ड्स और एनिमल्स की पिक्चर बना रहा है। अब भैया, what are you doing Munna, Munna तुम क्या कर रहे हो? तो मुन्ना कहते हैं I am drawing, मैं ड्राइंग बना रहा हूँ। भैया, व्हेन विल यू स्टडी, तुम स्टडी कब करोगे, पढ़ाई कब करोगे? तो वो क्या कहते हैं, where were you in the morning. और भैया बोलते हैं तुम मॉर्निंग सुबह में कहाँ थे? तो मुन्ना कहता है टर्निंग प्ले, टर्निंग पेल, घबरा जाता है वो, एकदम डर जाता है, डरते हुए बोलता है, पीला सा पड़ जाता है। I was playing, मैं खेल रहा था भैया। तो भैया कहते हैं भैया how can you sit with a book for hours together. वो घबराते हुए कहता है भैया आप कैसे, भैया आप कैसे एक साथ एक बुक को लेकर कई घंटों तक कैसे बैठ सकते हो? तो भैया कहते हैं that's because I want my foundation in education to very strong.
क्योंकि मैं जो अपना फाउंडेशन है एजुकेशन का, उसे बहुत मजबूत बनाना चाहता हूँ। If the base is strong then the building will stand firmly. अगर आपका बेस स्ट्रांग होगा तो बिल्डिंग जो वो भी मजबूत होगी। अगर आपकी पढ़ाई शुरू से ठीक होगी, छोटे बच्चों की जैसे अच्छे से पढ़ाई आप अभी से करोगे तो आप बड़े होके भी यूँ ही करते जाओगे। उन्होंने फिर एक उदाहरण भी दिया, बिल्डिंग विल स्टैंड फर्मली। उन्होंने एक बिल्डिंग के ऊपर उदाहरण दिया है कि देखिए जैसे बिल्डिंग बनाते हैं हम लोग तो उनकी अगर नींव कमज़ोर होती है तो वह गिरने का भी डर रहता है। इसलिए हमें अपने जो स्ट्रांग पढ़ाई को स्ट्रांग से करना है, मजबूती से करना है, शुरू से ही हमें अच्छे से पढ़ाई करनी है। Sometime it take takes me two years to do one year's work. कई बार टेक्स मुझे दो साल का काम करने में, एक साल का काम करने में दो साल भी लग जाते हैं मुझे कई बार तो। तो मुन्ना कहते हैं भैया you are five years older than I am and three classes ahead of me. भैया आप मुझसे पाँच साल बड़े हो, लेकिन आप मुझसे पाँच साल बड़े हो फिर भी मैं थ्री क्लास आपसे पीछे हूँ। I wonder why you keep writing the same word twenty times. मैं तुम कैसे ये एक ही शब्द को बीस बार कैसे लिख सकते हो? तुम एक शब्द को बीस बार लिखते हो। One sentence more than twenty times. आप एक सेंटेंस को अधिक बार लिखते हो, कम से कम ट्वेंटी बार लिखते हो। And copy poem several several times in beautiful letters. जो आप पोएम्स की हैं उनको इतने अच्छे से, इतने अच्छे अच्छे सुंदर सुंदर वर्ड बनाते हैं, कितनी बार लिखते रहते हो? तो भैया कहते हैं you know, मैं जानता हूँ। Study English is no child's play. English पढ़ना कोई बच्चों का खेल नहीं है। One has to work very hard in order to learn to subject. इस सब्जेक्ट का जो कार्य है बहुत हार्ड है और इसको सीखना बहुत ही कठिन है। टू स्पीक और राइट इंग्लिश प्रॉपरली, इंग्लिश को प्रॉपरली बोलना और लिखना कैसा है, बहुत कठिन है। Tremendous effort is required but the moment you get a chance you run to the field, play marbles and fly kites. So sit idling away with friends for fun. Can't you sit down and study?
देखो, तुम तो अपने जो मित्र हैं उनके साथ भागते रहते हो, खेतों में भागते रहते हो, मार्बल्स कंचे खेलते रहते हो, पतंग उड़ाते रहते हो और अपने मित्रों के साथ बैठकर हंसी मजाक करते रहते हो। Can't you sit down and study? क्या तुम यहाँ बैठकर पढ़, क्या तुम यहाँ बैठो, बैठ सकते हो यहाँ और पढ़ो? मुन्ना, ओह भैया, there is big mela in the village today, should we go? ओ भैया, अरे भैया, आज हमारे जो गांव में मेला लगा है, हम वहाँ चलें क्या? हमें वहाँ चलना चाहिए क्या? भैया कहते हैं, have you ever seen me going to fair or going to watch a cricket or hockey match? क्या तुमने मुझे कभी मेला जाते देखा है? कभी हॉकी और क्रिकेट को देखते, खेल देखते देखा है या खेलते हुए देखा है? I don't go near them. मैं उनके पास भी नहीं जाता। I prefer to study a book. मैं क्या करता रहता हूँ? केवल बुक्स पढ़ता रहता हूँ। I don't mind repeating a class for more than two years. मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर मैं एक क्लास को दो बार में भी पास करता हूँ तो। But you might stay in the same class all your life. लेकिन तुम अपनी पूरी लाइफ में सेम ही क्लास में रहोगे, अगर पढ़ाई नहीं करोगे तो तुम अपनी सारी की सारी लाइफ में एक ही क्लास में रहोगे। Do you expect to pass if you waste your time playing all the time? क्या तुम अपना जो सारा समय है उसे खेलने में ही वेस्ट करना चाहते हो? You are simply wasting father's hard earned money. तुम्हें पता भी है जो हमारे पापा ने इतने मेहनत से धन कमाया है, हम उसको कैसे सिंपली साधारण तरीके से कैसे वेस्ट कर सकते हैं? क्या तुम जानते हो हमारे पापा ने हमको कैसे हॉस्टल में भेजा है, कैसे पढ़ाई करवा रहे हैं, वो कितना धन कमाया और तुम ऐसे ही वेस्ट, सिंपल से ही वेस्ट करते जा रहे हो। Munna starts crying on being scolded and sobbing sounds वाह वाह बा बा who who are heard. जो मुन्ना है उसने रोना स्टार्ट कर दिया, सुबकाई लेना स्टार्ट कर दिया। वाह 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 हियर्ड। मुन्ना, भैया I feel like running away and going back home. भैया I feel like running away and going back home. भैया मुझे कभी कभी ऐसा लगता है कि मैं घर वापस दौड़ कर चला जाऊँ। भैया now now stop crying, put on a nice smile, look I will make a time table for you to follow, get up at dawn. तो वह कहते हैं, भैया जो कहते हैं, अब स्टॉप क्राइंग, रोना बंद करो, put on a smile, nice smile, मेरे पास सामने आप एक बहुत अच्छी सी स्माइल दो और देखो मैं तुम्हारे लिए टाइम टेबल बनाता हूँ, उस पर तुम्हें फॉलो करना, उसको मानना है। सुबह क्या करना है, सबसे पहले सुबह आपको बहुत जल्दी जगना है। टाइम से रूल बना रहा है उन्होंने, टाइम टेबल बनाया है। Six wash your hand, six बजे आपको टाइम क्या करना है, अपने हैंड्स को धोना है और हैव योर ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट लेना है और सिट डाउन टू स्टडी, फिर उसके बाद पढ़ने बैठ जाना है। सिक्स से एट तक इंग्लिश पढ़ना है, एट से नाइन तक मैथ्स पढ़ना है, नाइन से नाइन थर्टी तक हिस्ट्री पढ़ना है, थर्टी थ्री से थ्री थर्टी तक ऑफ टू स्कूल, स्कूल से स्कूल तक जाना, फिर स्कूल से आना है। इसमें फाइव से सिक्स तक ग्रामर और half and one hour strolling exercise करनी, बस हाफ। सिक्स से सिक्स सिक्स थर्टी से सेवन पी एम तक आपको इंग्लिश कंपटीशन करना है, देन डिनर, तब फिर उसके बाद डिनर लेना है। और एट से नाइन तक ट्रांसलेशन, नाइन से टेन पी एम तक हिंदी पढ़ना है, टेन से इलेवन तक अदर सब्जेक्ट, और उसके बाद बेड पर सो जाना है। Munna, but when is the time to play, लेकिन अब इसमें टाइम में खेलना कब है, इस टाइम टेबल में खेलना कब है? भैया play, what is the need Munna, खेलना मुन्ना, खेलने की क्या, खेलने की क्या ज़रूरत है? Munna, oh I love the green field, the gentle breeze, I want to jump up like a football, I like the touch and go and hutu tu sound of the kabaddi and the hurry and flurry of volleyball pulls me like a magnet. As soon as I am on the field I forget everything. तो वो कहते हैं, मुन्ना कहता है, ओह मुझे ग्रीन फील्ड बहुत पसंद है, बहुत प्यार करता हूँ मैं, वहाँ की जो हवा है ताज़ी ताज़ी वो भी मुझे बहुत अच्छी लगती है, और फुटबॉल के समान मुझे जंप कूदना भी बहुत अच्छा लगता है। आई लाइक टच, और जो टचिंग वाला खेल है वो भी मुझे पसंद है। और गो एंड हुत तुत साउंड वाली जो कबड्डी करते हैं, कबड्डी में खेलते हैं, वो भी मुझे बहुत अच्छी लगती है। और वॉलीबॉल जो वॉलीबॉल में खेलते हैं, इधर से उधर उछालते हैं उसको, वो भी बहुत पसंद आता है। As soon as I am on the field, जैसे ही मैं खेतों पर जाता हूँ तो मैं वहाँ सब कुछ भूल जाता हूँ। आपके लिए सेकंड सीन से हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। यहाँ तक आपको बहुत अच्छी लगी होगी ये स्टोरी भी है, तो ये आपको अच्छी लगी होगी। ये किसने लिखी है? प्रेमचंद ने। धन्यवाद।